इस वीडियो में मैं आपको पांच बेस्ट गेमिंग फ़ोन बताऊंगा जिनका प्राइस 25 से तीस हज़ार की रेंज में है। वीडियो का जो पहला फ़ोन है वो Oppo F twenty three five G है। ये फ़ोन 15 मई को लॉन्च हुआ था। इसमें आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ 6.72 इंच की डिस्प्ले मिलती है, जिसका रेजोल्यूशन जो है वो 1080 eighty into twenty four zero pixel है। इसकी पिक्सल डेंसिटी तीन सौ इक्यानवे पी पी आई है और twenty ratio nine aspect ratio है। Oppo F twenty three five G octa core Qualcomm Snapdragon six ninety five processor के साथ आता है। इसमें आपको 64 मेगापिक्सल का रियर कैमरा और साथ में 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। बैटरी इस फ़ोन में आपको 5000 हज़ार की मिलती है, जिसके साथ सुपर वूक फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है। इस फ़ोन को आप गेमिंग और डेली यूज़ के लिए एक परफेक्ट फ़ोन के तौर पर बाय कर सकते हैं। इसकी कैमरा क्वालिटी भी अच्छी है और फ़ोन का डिज़ाइन भी आपको काफ़ी पसंद आएगा। वीडियो का जो दूसरा फ़ोन है वो Oppo Reno eight T five G है। इस फ़ोन को भारत में लॉन्च हुए लगभग तीन महीने होने वाले हैं। ये फ़ोन दो कलर ऑप्शन में आता है, एक है सनराइज गोल्ड और दूसरा है मिडनाइट ब्लैक। इसमें आपको सिंगल स्टोरेज ऑप्शन मिलता है, साथ में आठ जी बी रैम के साथ एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज है और इसका प्राइस उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। इसमें आपको 6.67 इंच की full H D plus curved display मिलती है। इसका जो रिफ्रेश रेट है वो 120 हर्ट्ज है। इसमें आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप मिलता है, जहां पर जो प्राइमरी सेंसर है वो 108 मेगापिक्सल है। फ़ोन में आपको जो सेकेंडरी कैमरा मिलता है वो 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है और जो तीसरा सेंसर है वो 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर है। सेल्फी और वीडियो कॉलिंग के लिए इसके फ्रंट में आपको जो है वो 32 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। फ़ोन में octa core six N M Snapdragon six ninety five processor आपको मिलता है और आठ जी बी तक रैम के साथ एड्रीनो सिक्स नाइनटीन जी का सपोर्ट है। इसमें Android 13 based colour O S thirteen का सपोर्ट मिलता है। फ़ोन में आपको 4800 एम ए एच की बैटरी मिलती है, साथ में 67 वॉट की सुपर वूक फास्ट चार्जिंग का आपको सपोर्ट मिलता है। अगर आप इस स्मार्टफोन को गेमिंग के लिए बाय करते हैं तो ये आपको निराश नहीं करेगा। अब बारी आती है वीडियो के तीसरे फ़ोन की, जो कि Poco F five five G है। ये फ़ोन एक बेस्ट गेमिंग फ़ोन के तौर पर आपकी चॉइस बन सकता है। Poco F five five G में आपको 6.67 इंच की एमोलेड डिस्प्ले मिलती है, जिसका जो रेजोल्यूशन है वो twenty four zero zero into ten eighty pixel है, जबकि स्क्रीन रिफ्रेश रेट एक सौ बीस हर्ट्ज है, जिससे ये फ़ोन काफ़ी स्मूथ चलता है। इसमें आपको Qualcomm Snapdragon seven plus gen two chipset दिया गया है, जो कि एक four N M flagship five G processor है। इस फ़ोन में आप कॉल ऑफ ड्यूटी और न्यू स्टेट मोबाइल जैसे गेम्स को हाई ग्राफिक्स पर काफ़ी आराम से खेल सकते हैं। Poco F five five G में आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप मिलता है। इसमें 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर दिया गया है, जो कि ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन के साथ आता है, जबकि 8 मेगापिक्सल का इसमें आपको अल्ट्रा वाइड एंगल सेंसर मिलता है और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर है। सेल्फी के लिए फ़ोन में आपको 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। बैटरी इसमें आपको 5000 एम ए एच की मिलती है, जिसके साथ आपको 67 वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। अब बारी आती है वीडियो के चौथे स्मार्टफोन की, जो कि है I Q Neo seven. इसमें आपको 6.78 इंच की full H D plus AMOLED display मिलती है, जिसके साथ एक सौ बीस हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है।
I Q new seven में MediaTek Dimensity eight thousand two hundred processor मिलता है, जो कि Mali G six ten G P U के साथ आता है। फ़ोन में बारह जी बी तक रैम और आठ जी बी तक की आपको वर्चुअल रैम का सपोर्ट मिलता है। इसमें गेमिंग के लिए graphite three D cooling system दिया गया है और गेमिंग के लिए फ़ोन काफ़ी अच्छा है। इसमें आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप मिलता है, जिसमें जो प्राइमरी लेंस है वो 64 मेगापिक्सल का है। इसके साथ आपको ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट मिलता है और जो दूसरा लेंस है वो दो मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस है। तीसरा कैमरा भी इसमें आपको दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिलता है। इसमें आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। I Q new seven में आपको पाँच हज़ार एम ए एच की बैटरी मिलती है, साथ में जो है वो आपको 120 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। अब तक इस वीडियो में मैंने आपको चार स्मार्टफोन बताए हैं, इनमें से किसी को भी आप बाय करना चाहें लिंक आपको सभी के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अब बात करते हैं पांचवें फ़ोन की, जो कि है मोटोरोला एज फोर्टी। इसमें आपको 6.5 इंच की full H D plus three D curved display मिलती है, जो कि ओलेड पैनल पर बनी है और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर तकनीक से लैस है। इस फोन में आपको एक सौ चवालीस हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट और 360 हर्ट्ज़ का जो है वो टच सैम्पलिंग रेट मिलता है। बात करें इसके चिपसेट की तो मोटोरोला एज फोर्टी भारत में लॉन्च होने वाला पहला ऐसा मोबाइल फ़ोन है जो मीडियाटेक डायमेंसिटी 8020 चिपसेट को सपोर्ट करता है। ये सिक्स नैनोमीटर फैब्रिकेशन पर बना एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है जो 2.6 गीगाहर्ट्ज़ क्लॉक स्पीड पर रन करता है। ग्राफिक्स के लिए आपको इस स्मार्टफोन में Mali G seventy seven M C nine G P U का सपोर्ट मिलता है। कैमरे की बात करें तो फोटोग्राफी के लिए Moto Edge forty dual rear camera जो है वो सपोर्ट करता है। इसके बैक पैनल पर आपको 50 मेगापिक्सल का सेंसर दिया गया है, जो 13 मेगापिक्सल के मैक्रोविजन अल्ट्रावाइड एंगल कैमरे के साथ मिलकर काम करता है। इसी तरह सेल्फी और वीडियो कॉलिंग के लिए इसके फ्रंट में आपको 32 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। पावर बैकअप के लिए इसमें आपको 4400 एम ए एच की बैटरी मिलती है और इसे तेज़ी से चार्ज करने के लिए इसमें आपको 68 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। इसमें आपको 15 वोल्ट की जो है वो वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है। तो ये थे वो पांच बेस्ट गेमिंग स्मार्टफोन जिन्हें आप आज की डेट में 25 से तीस हज़ार की रेंज में बाय कर सकते हैं। किसी को भी आप बाय करना चाहें सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।